दोस्तों, आज बनाएंगे प्याज से न्यू रेसिपी। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आपने प्याज के पराठे तो बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन आज हम इस वीडियो में आपको यूनिक सा तरीका बनाकर दिखाएंगे, वो भी प्याज से। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, प्याज के पराठे बनाने के लिए हमें यहाँ चाहिए सबसे पहले ये है लहसुन के पत्ते। अगर आपके पास लहसुन के पत्ते नहीं हैं तो प्याज के पत्ते भी ले सकते हैं, अगर वो भी नहीं है तो स्किप कर सकते हैं, या फिर लहसुन की कलियां आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने लहसुन के पत्ते लिए हैं और इनको बारीक बारीक काट कर रखना है। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी लगेंगे रेसिपी में। तो इस तरह से काट कर इनको रख देना है साइड। अगली तैयारी शुरू करते हैं। लेते हैं यहाँ पर दो प्याज, इस तरीके का वाइट प्याज ले सकते हैं या फिर रेड प्याज ले सकते हैं। इनको छील कर अच्छे से धोकर फिर इनको काटना है। और ध्यान रहे, जब भी आप प्याज का यूज़ करते हैं तो इसका ये वाला पार्ट कभी यूज़ ना करें, क्योंकि इससे बीमारियां फैलती हैं। तो हमने ये पार्ट नहीं लेना है, इसको निकाल देना है। छील कर इसको धोकर फिर इसको काटना है। जैसे मैं काट के दिखा रही हूँ, बस आपने इसी तरह से पतले पतले पीसीज में काट लेना है। चाहे तो आप चाकू की हेल्प से काट सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, प्याज कट चुके हैं और इनको थोड़ा सा इस तरह से कर लेते हैं ताकि अकेला अकेला सा प्याज हो जाए। तो इसको भी रख देते हैं हम साइड। अब क्या करेंगे, लेते हैं एक बाउल। बाउल में आपने आटा लेना है। आटा मैं यहाँ पर दो कटोरी ले रही हूँ, या फिर आप दो कप ले लीजिए। और आटा हम छान कर लेंगे। तो आटे के बाद दोस्तों आपने इसमें डालना है एक चम्मच छोटे वाला नमक और इसको पानी से गूंदना है। पहले आप नमक को मिला लीजिए और उसके बाद आपने पानी से इसको गूंदना है। आपका आटा ना तो सॉफ्ट होना चाहिए ज़्यादा और ना ही टाइट होना चाहिए। तो इस तरीके से जैसे मैं गूंद रही हूँ, थोड़ा-थोड़ा पानी करके ले रही हूँ और इसी तरह से आपने आटा गूंद लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, आटा मेरा गूंद चुका है। इस तरह का आपका आटा होना चाहिए। देखिए, ना तो ज़्यादा टाइट है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। जैसे हम पराठे बनाते हैं बस वैसा ही आपने आटा गूंद लेना है। अब इसको ढक कर रख देना है रेस्ट के लिए। कम से कम 10 मिनट आपने रेस्ट देनी है। इसको ढक कर रख दे और करते हैं अगली तैयारी शुरू। यहाँ पर दोस्तों मैं ले रही हूँ एक बाउल अलग से और इसमें डालेंगे एक कटोरी बेसन। बेसन को भी हम छान लेते हैं। ये यूनिक सी रेसिपी बनेगी दोस्तों, बिल्कुल अलग तरीके का पराठा बनेगा, आपने पहले कभी नहीं बनाया होगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। तो बेसन मेरा छन चुका है। बेसन छानने के बाद इसमें डाल लेते हैं कुछ चीज़ें। ये है एक चम्मच जीरा साबुत वाला, आप चाहे तो जीरा पाउडर भी ले सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे इसमें गरम मसाला, एक चम्मच रेड मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी डाल लेते हैं या फिर थोड़ी ज़्यादा भी आप ले सकते हैं। और एक चम्मच इसमें डाल लेते हैं सफ़ेद नमक। एक चम्मच डालेंगे अजवाइन, क्योंकि बेसन लिया है तो अजवाइन तो ज़रूर जाएगी।
अजवाइन से हमारा पेट भी साफ़ होता है और बायबादी भी दूर होती है और जो बेसन की रेसिपी कोई भी हो वो अच्छे से पच जाती है। एक चम्मच लेंगे इसमें चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा लेंगे इसमें अदरक। अदरक को आपने घिस कर इस तरह से लेना है या फिर आप पेस्ट भी ले सकते हैं अदरक का। और डालेंगे इसमें दो चुटकी HING पाउडर। मुट्ठी भर ले लेते हैं हरा धनिया काट कर इस तरह से। और लेंगे दोस्तों दो चम्मच के करीब सोया की पत्तियाँ यानी डिल। बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनेगी आपकी। इस तरीके से आप डिल ले लीजिए। अगर आपके पास डिल नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और ये रही लहसुन की पत्तियाँ कटी हुई। इस तरीके से आपने सारी चीज़ें डाल लेनी है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी बनेगी आपकी, क्योंकि बच्चे सब्जियाँ खाते हुए आनाकानी करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हेल्दी चीज़ों को आप इस रेसिपी में मिक्स करके बच्चों को खिला सकते हैं। तो आपने थोड़ा थोड़ा सा पानी करके इसमें डालना है और इसको इस तरह से बना लेना है। इसका पेस्ट सा बनाएंगे, ज़्यादा पतला नहीं बनाएंगे और ना ही ज़्यादा टाइट रखेंगे। इस तरह का आपका पेस्ट होना चाहिए। तो पेस्ट हमारा रेडी है। अब चलते हैं अपने आटे के पास। जब तक हमने पेस्ट रेडी किया है, हमारा आटा भी रेडी हो चुका है। देखिए दस मिनट के बाद मैं दिखा रही हूँ, इस तरीके से हमारा आटा हो गया है बिल्कुल सॉफ्ट सा। अब इसमें से ले लेते हैं एक पेड़ा। जितना मोटा आप पराठा बनाएंगे बस उतना ही पेड़ा ले लीजिए और इसको आटे में लगाकर गोल कर लेते हैं और चकले बेलने से इसको फैला लेते हैं। तो ये फैल चुका है। अब इस पर लगा लेते हैं दोस्तों वही प्याज जो हमने काट कर रखे थे। इस तरह से फैला लें और थोड़ा सा बेलन से इसको दबा लें। दबाने के बाद दोस्तों इसको और ज़्यादा गोल करने के लिए आप किसी कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी कुकी कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप केक बनाने वाला सांचा होता है उसका यूज़ कर सकते हैं, या कोई आपके घर में ढक्कन वगैरह हो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसको इस पर रखकर इसको गोल सा काट लें, या फिर आप ऐसे ही बना सकते हैं इसको। आप दोस्तों ये रेसिपी सूजी के साथ भी बना सकते हैं, यानी जो हमने आटा लिया है गेहूं का उसकी जगह आप सूजी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। हमने ये रेसिपी हेल्दी बनानी थी तो इसलिए हम आटे का यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए प्याज सारे फैल चुके हैं अच्छे से। ये प्याज बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। सोच रहे होंगे आप कि ये प्याज निकल जाएंगे, तो नहीं दोस्तों ये निकलेंगे नहीं, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएंगे। और इस पर लगा लेते हैं अपने बेसन वाला घोल। इस तरीके से आपने चम्मच से लगाना है और हर तरफ फैला दें और इसको हाथ पर रखकर डालना है तावे पर। अगर दोस्तों आप नीचे नहीं फैला सकते, इसको हाथ में लेकर भी आप फैला सकते हैं इस पर बेसन का घोल। यदि आपको उठाने में दिक्कत हो तो आप हाथ पर रखकर घोल को लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगा दिया है और इसको उठाकर इस तरीके से देखिए बड़ी ही सावधानी से आपने इसको उठा लेना है। और अब चलते हैं गैस पर। तवा आपने पहले ही गर्म होने के लिए रख देना है गैस पर। इस पर लगाते हैं थोड़ा सा ऑयल या फिर आप देसी घी लगा सकते हैं। इसको स्प्रेड कर दे और इसके बाद आपने डालना है इस पर पराठा। जिस साइड से बेसन लगाया था वो साइड नीचे करनी है और दूसरी साइड ऊपर होगी। और इस तरीके से दोस्तों जब ये नीचे से सीख जाए थोड़ा सा, इसको पलट लेते हैं। आपने पलटना बड़ी ही सावधानी से है क्योंकि टूटने का डर रहता है, तो आप इस तरह से पलटें। जब ये पलट लें तो इसके ऊपर लगा लेना है आपने घी लगा सकते हैं या कोई ऑयल लगा सकते हैं, जो भी आप पराठा बनाने में यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा ये सीख जाएगा दोनों साइड से पराठा। बहुत ही हेल्दी बना है और अच्छा बना है, यूनिक सी रेसिपी बनी है, बच्चे बहुत ही खुश होकर खा लेंगे इसको। तो ये देखिए दोस्तों ये सीख चुका है, दोनों साइड से आपने अल्ट पलट करते हुए इसको सेक लेना है। आप डालते हैं इसमें वो चीज़ जो बच्चों को और ज़्यादा खुश कर देगी। ये है दोस्तों चीज़। चीज़ को आपने घिस कर इस तरह से डाल लेना है, बस उल्टा नहीं करेंगे हम। पराठा हमारा सीख चुका है अच्छे से। ये देखिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनी है और इसको निकाल लेते हैं प्लेट में और कटर की हेल्प से आप इसको काट सकते हैं। चार पीस कर ले या फिर आप छः पीस भी कर सकते हैं, आठ पीस भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये पीसेस बन चुके हैं और दोस्तों इसको आप थोड़ा बड़ा करके भी बना सकते हैं, आप जितना साइज का बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों इस तरह से हमारी रेसिपी हो गई है रेडी। प्याज के साथ हमने आज यूनिक सी रेसिपी बनाई है। आपको कैसी लगी ये रेसिपी और कब बना रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक धन्यवाद।